ओके, तो ट्रेलर से स्टार्ट करते हैं। जब कैट सीरीज का ट्रेलर रिलीज किया गया था यूट्यूब पर तो मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद आया था। Randeep Hooda जी को मुझे देखना था कि उनके ऊपर एक अलग से सीरीज बनाई जा रही है तो उसमें वो कैसे परफॉर्म करते हैं और इस सीरीज की स्टोरी क्या होने वाली है। डेफिनेटली इस सीरीज को मैं देखना चाहता था। खैर, अब आते हैं इस सीरीज की कहानी पर। आप अगर ट्रेलर को देखेंगे तो आपको ऑब्वियसली पता चल जाएगा कि इस सीरीज के अंदर क्या कहानी होने वाली है। टोटल इस सीरीज के अंदर आपको आठ एपिसोड देखने को मिलेंगे और हर एपिसोड की जो लेंथ है वो तकरीबन पैंतालीस से पचास मिनट के आसपास है। तो टाइम कैलकुलेट कर लेना कि इस सीरीज को अगर आपको देखना है तो कितना टाइम आपको देना पड़ेगा। खैर, अब बात करते हैं इस सीरीज की स्टोरी की। एक गुरनाम नाम का एक व्यक्ति जिसे प्ले किया है Randeep Hooda जी ने, वो एक पुलिस का इन्फॉर्मर बहुत टाइम पहले हुआ करता था पंजाब में, जब पंजाब में टेररिज्म था। अब वहां पर उसने पुलिस की हेल्प क्यों की थी, उसके पीछे एक रीजन है, वो इस सीरीज में दिखाया जाता है, जो काफी अच्छी बात है। अब वहां पर वो टाइम में अपनी मदद करने के बाद मतलब काफी टाइम बीत जाता है। अब गुरनाम का जो भाई है वो नशे की कारण जो है वो पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती है। तो गुरनाम को अब उसे छुड़ाना है, छुड़ाना है तो पुलिस उसके सामने एक कंडीशन रखती है कि देखो अगर तुम्हें अपने भाई को अगर बचाना है तो फिर से आपको पुलिस का इन्फॉर्मर बनना पड़ेगा, ताकि नशे की मतलब जो नत लत लग चुकी है, नशा जितना आ चुका है पंजाब में, उससे छुटकारा दिलाया जा सके। गुरनाम इसके लिए हाँ भी कर देता है। टेंशन ना लो, मैंने कोई भी आपको स्पॉइलर नहीं दिया है, वही स्टोरी बताई है जितना आपको ट्रेलर में देखने को मिलने वाला, यही स्टोरी अब इसमें होने वाली है। कोई ज़्यादा इसके अंदर आपको सस्पेंस नहीं मिलेगा। हाँ, थोड़े बहुत सस्पेंस है जो आपको हैरान कर देंगे। खैर, उनके बारे में मैं चर्चा नहीं करूंगा, टेंशन मत लो। परफॉर्मेंस में बात करूं तो बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है हर एक करेक्टर की, जो डेवलप किया गया है कहानी को वो बहुत अच्छे से किया गया है और हर करेक्टर के साथ जैसे कनेक्ट किया गया है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। मतलब आप सीरीज़ को देखने बैठोगे, एक एपिसोड देखोगे, दूसरा एपिसोड देखोगे तो एक डार्क सी फीलिंग आएगी, सीरीज बहुत ज़्यादा सीरियस है ऐसा फील आपको होगा, जिससे आपका इंटरेस्ट इसके अंदर क्रिएट होता है। मेरा तो डेफिनेटली हो गया था, ट्रेलर से ही हो गया। तो गुरनाम अपने भाई को कैसे बचाता है, ये बचा पाता है या नहीं, इन तमाम सवालों के जवाब तो देखो आपको इस सीरीज को देखने के बाद ही मिलेंगे। अच्छी बातों के बारे में मैंने चर्चा कर ली, अब थोड़ी बहुत इसकी कमियों के बारे में बात कर लेते हैं कि क्या इसमें कमियां हैं। तो देखो, एक जो इन्फॉर्मर होता है किसी भी पुलिस इंस्पेक्टर का, किसी भी पुलिस अधिकारी का, तो वहां पर उसको बड़ी सीक्रेट तरीके से होता है, मतलब कि किसी को पता ना चले। यहां पर आप देखेंगे तो वो खुले आम पुलिस अधिकारी से मिल रहा है और एक पुलिस को नहीं, लगभग सभी पुलिस वालों को पता है कि भैया ये बंदा जो है पुलिस का इन्फॉर्मर है। और जैसे गुरनाम अपना मिशन स्टार्ट करता है तो यार ऐसा फीलिंग आई कि यार जो राइटर है उसने रत्ती भर भी मेहनत नहीं की होगी यार, थोड़ा बहुत तो बढ़िया तरीके से इंट्रोड्यूस कर देते हैं इसके मिशन को, लेकिन नहीं यार, वो देखकर ऐसा लगा यार ऐसे तो हर कोई कर लेता है, ये तो बहुत घिसा पिटा तरीका है, हमने पता नहीं कितनी बार मूवीज में ऐसा चीज़ें देखी हुई हैं, सीरीज में ऐसी चीज़ें देखी हुई हैं।
खैर जब आप देखोगे तब आपको पता चलेगा कि मैं किस पर्टिकुलर सीन की बात कर रहा हूँ। और ऐसा नहीं है कि छोटी छोटी कमियां इंपैक्ट नहीं डालती हैं सीरीज के इंटरेस्ट के ऊपर, डेफिनेटली वो डालती हैं। आप कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिस्कनेक्ट इससे हो गए, मतलब मैं हो गया था यार, मैं सोच रहा था कि यार ये सब चीज़ें अगर ना होती, इसके ऊपर थोड़ा सा और फोकस किया होता, क्योंकि वो कहीं ना कहीं इंपैक्ट डाल रही थी। यार ऐसे कैसे हो सकता है, ये सरेआम खुले मिल रहा है, या फिर ये सब चीज़ें जो एक दूसरे को जानते हैं। अब इसके अलावा सीरीज में आप देखते हैं कि आगे क्या होने वाला है या फिर कौन क्या करने वाला है, कहीं ना कहीं आप प्रेडिक्ट कर पाएंगे। सिंपल भाषा में बात करूं तो स्टोरी आपको प्रेडिक्टेबल लगती है। हाँ, सस्पेंस कहीं है वो आपको हैरान कर देंगे। अब एक सीन जो इसमें आता है, थोड़ा सा मुझे रेलेवेंस नहीं लगा इस सीरीज में कि एक जो लेडी पुलिस है जिसका नाम बबीता है, उसने अपना धर्म चेंज कर लिया है, ईसाई वो बन गई है। अब वो धर्म उसने इसलिए चेंज किया क्योंकि उसको ऊंच नीच वो उससे बहुत ज़्यादा तंग आ गई थी। इस बात का रेलेवेंस जो है इस सीरीज में मुझे कहीं पर भी नहीं मिलता है। मतलब ये सब चीज़ क्यों दिखाई गई, उससे क्या मतलब बनता है, मुझे कहीं से भी नहीं मिला। तो इस आधार पर भी कहूँ यार कुछ अच्छा इंट्रोड्यूस करते, कुछ बढ़िया और फोकस करते, बजाय इन तरीके की चीज़ों के। आप दिखा क्या रहे हो, उसका मतलब क्या है सीरीज में, वो सब चीज़ें नहीं होती हैं। और जो कैट का फर्स्ट सीजन आया है, डेफिनेटली इसका सेकंड सीजन आने वाला है, क्योंकि इसमें फर्स्ट सीजन में स्टोरी खत्म नहीं की गई है। अब इसके सेकंड सीजन का तो देखो यार मुझे इतना कोई बेसब्री से इंतजार है नहीं, क्योंकि फर्स्ट सीजन जितनी मैंने इससे उम्मीदें की थी उन उम्मीदों पे खरी नहीं उतर पाती। मेरी तरफ से तो इस सीरीज को मैं देना चाहूँगा फाइव आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने सीरीज देखी है तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को सीरीज कैसी लगी। बाकी अगर नहीं देखी है तो वन टाइम आप कंसीडर कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।